नमस्कार, lead india के इस वीडियो में आपका बहुत बहुत स्वागत है। दोस्तों, अगर पुलिस वालों का कॉल आ जाए या पुलिस वाले किसी तरीके से आपको अरेस्ट करने के लिए आ जाएं, एक आम आदमी का क्या अधिकार होता है? Bharatiya Nyaya Sanhita आ गया, बीएनएस आ गया, बीएनएसएस भारतीय नागरिक सुरक्षा संहिता आ गया, क्या करे एक आम आदमी जब पुलिस वाले का कॉल आ जाए? पुलिस वाले का कॉल आने पर अक्सर आम आदमी घबरा जाते हैं और इसी का फायदा आजकल साइबर ठग भी बहुत उठा रहे हैं, जो डिजिटल अरेस्ट कर लाखों रुपए ऐंठ रहे हैं। अगर आपके पास किसी पुलिस वाले का कॉल आता है तो आपको क्या करना चाहिए? अगर वाकई किसी मामले में पुलिस आपको गिरफ्तार कर लेती है तब आपके क्या अधिकार हैं? तो सबसे पहले मैं आपको बताने जा रहा हूं कि अगर पुलिस का कॉल आए तो क्या करें। इस पर मैं आपको बताऊं उससे पहले मैं आपको कहना चाहता हूं कि पुलिस कभी भी वीडियो कॉल के थ्रू आपको नहीं बुलाएगी। पुलिस कभी भी वीडियो कॉल के माध्यम से आपके साथ इन्वेस्टिगेशन नहीं करेगी। पुलिस कभी भी कभी भी वीडियो कॉल करके आपके साथ किसी भी तरीके से अरेस्ट नहीं करेगी, डॉक्यूमेंट शेयर नहीं करेगी। इस बात का ध्यान रखिए। अगर आपने ध्यान नहीं रखा तो आपको डिजिटल अरेस्ट किया जा सकता है और आपको काफ़ी नुकसान पहुंचाया जा सकता है। जब कभी भी पुलिस वाला कॉल करके आपके खिलाफ शिकायत या एफआईआर दर्ज होने की बात कहकर तुरंत थाने आने को कहता है तो परेशान कभी नहीं होना चाहिए। थाने जाने की जल्दबाजी भी ना करें। आप पुलिस वाले से भारतीय नागरिक सुरक्षा संहिता यानी बीएनएसएस के तहत नोटिस भेजने को कहें। पुलिस वाले का नाम और रैंक पूछ सकते हैं। यह नोटिस आपके घर या पोस्ट या सीधे हैंडओवर किया जाएगा। इसे इलेक्ट्रॉनिक मोड से भी भेजा जा सकता है, जैसे व्हाट्सएप के द्वारा या ईमेल के द्वारा भी भेजा जा सकता है। नोटिस में लिखा होगा कि आपके खिलाफ क्या मामला है, आपको कब और कहां और कितने बजे पेश होना है। नोटिस में बुलाए गए दिन आप कहीं बाहर भी है तो दूसरे दिन का समय ले सकते हैं और दूसरे दिन का समय मांगकर आप वहां पेश हो सकते हैं। हालांकि बेहतर होगा कि इस विषय में जैसे ही आपको पुलिस बुलाए तो इस विषय में किसी एडवोकेट से बात कर लें, क्योंकि बीएनएसएस के माध्यम से कई सेक्शन में पुलिस आपको नोटिस भेज सकती है और सेक्शन देखकर ही पता चलता है कि जो नोटिस आपको भेजा गया है वह कितना गंभीर है। इसलिए किसी एडवोकेट से जरूर आपको पहले सलाह मशवरा कर लेना चाहिए। अगर सात साल से कम सजा वाले केस में आपको पुलिस बुला रही है तो क्या करना चाहिए? देखिए, सबसे पहले आपके खिलाफ केस दर्ज करने में जिन धाराओं में भी केस दर्ज किया गया है, अगर उसमें कम से कम सात साल की सजा है तो पुलिस थाने से ही जमानत दे सकती है या आपको गिरफ्तार नहीं कर सकती। आपको मैं बताऊं, एक बहुत फेमस केस है अरनेश कुमार बनाम बिहार राज्य 2014 के मामले में सुप्रीम कोर्ट ने कहा था कि सात साल से कम की सजा वाले केसों में गिरफ्तारी अपवाद यानी एक्सेप्शन होना चाहिए। अगर आप पुलिस के नोटिस पर पेश नहीं होते हैं, कोई रिकवरी करनी हो, किसी फैक्ट की डिस्कवरी करनी हो, तो गवाह पर दबाव डालने का खतरा हो या सबूत नष्ट करने का अंदेशा हो, आपका एड्रेस पुख्ता ना हो, अगर आप आदतन अपराधी हों तो पुलिस ऐसे केसेस में भी आपको अरेस्ट कर सकती है जहां सजा सात वर्ष से कम है। पुलिस को कोर्ट में गिरफ्तारी की वजह जरूर बतानी होगी, क्योंकि पुलिस ने किस वजह से सात साल से कम सजा वाले मामले में गिरफ्तार किया है, उसकी वजह क्या है। अगर गंभीर मामलों में एफआईआर दर्ज हो जाए तो क्या करें? मैं आपको बताऊं, अगर सात साल से ज़्यादा की सजा वाले केसेस में पुलिस आपको सीधे सीधे अरेस्ट तो कर सकती है, उसमें नोटिस की भी ज़रूरत नहीं होती है। और इसी तरह जैसे शांति भंग होने की आशंका में पुलिस सीधा गिरफ्तारी कर सकती है। हत्या, डकैती और रेप जैसे सात साल से ज़्यादा की सज़ा वाले केसेस में भी पुलिस शुरुआती जांच करके आपको गिरफ्तार कर सकती है। प्रारंभिक जांच में अगर मामला सही पाया जाता है तो अरेस्ट कर सकती है। गिरफ्तारी के ग्राउंड के बारे में आपको बताया जाएगा, इसकी जानकारी आपके करीबी को दी जाएगी। पूछताछ के समय आपके वकील साहब थाने में मौजूद रह सकते हैं और आप उनसे कानूनी सलाह भी ले सकते हैं, लेकिन वकील साहब इस दौरान कुछ सुन नहीं सकते या बोल नहीं सकते, वह सिर्फ दूर से देख सकते हैं। बट यह भी बहुत महत्वपूर्ण होता है, क्योंकि अगर वहाँ पे आपके वकील साहब मौजूद होते हैं तो पुलिस को एक डर होता है कि वो आपको किसी भी तरीके से नुकसान ना पहुंचाए। गिरफ्तारी के 24 घंटे के भीतर आपको कोर्ट में पेश करना होगा। उसके बाद से कोर्ट डिसाइड करेगी कि आपको पुलिस रिमांड मिलेगा या फिर आपको जुडिशियल कस्टडी में जेल भेजा जाएगा। अगर आप महिला या नाबालिग हैं तो आपके लिए नियम अलग होता है। अगर आप महिला हैं तो सूरज डूबने के बाद यानी रात में गिरफ्तारी नहीं हो सकती। अगर गिरफ्तारी जरूरी है तो स्थानीय मजिस्ट्रेट से परमिशन लेकर के महिला पुलिसकर्मी ही अरेस्ट कर सकती है। हालांकि दिन के समय पुरुष पुलिसकर्मी भी गिरफ्तार कर सकते हैं, लेकिन वह महिला को फिजिकली टच नहीं कर सकते हैं। नाबालिगों के मामले में सजा सात साल से कम है तो एफआईआर दर्ज नहीं होती है। सादे कपड़े में पुलिसकर्मी साथ में रहेंगे जो थाने में डीडी एंट्री करके पेरेंट्स से अंडरटेकिंग लेकर नाबालिग को उन्हें सौंप देंगे और सात साल से अगर ज़्यादा की सज़ा का केस है तो एफआईआर दर्ज होगी और नाबालिग को हिरासत में लिया जाएगा। नाबालिग से सिर्फ दिन में जुवेनाइल वेलफेयर ऑफिसर की मौजूदगी में पूछताछ हो सकती है, रात में शेल्टर होम भेजना जरूरी होता है। अगले दिन फिर पूछताछ करनी है तो जेजे बोर्ड यानी जुवेनाइल जस्टिस बोर्ड की परमिशन लेनी होगी, जिसका एक अधिकारी नाबालिग के साथ में भी होगा।
तो दोस्तों, मैंने आपको बताया कि किस प्रकार से अगर आपको पुलिस गिरफ्तार करती है तो आपके क्या अधिकार है। जब कभी भी पुलिस से संबंधित आपको कोई भी खतरा हो या परेशानी हो तो घबराइए मत। अगर आपको ज़्यादा कोई जानकारी या मदद चाहिए तो आप हमारे Helpline number double eight double zero triple four triple five पर कॉल कर लीजिए, हम ज़रूर आपकी सहायता करेंगे। वीडियो अच्छा लगा हो तो ज़रूर चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, बेल आइकन प्रेस कीजिए ताकि लेटेस्ट वीडियो सबसे पहले आपको मिल सके। Thank you so much for watching this video. Thank you so much.